नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है जिसका नाम है नियो वर्ल्ड टेक। दोस्तों सेल में रिक्रूटमेंट निकली हुई है, Steel Authority of India Limited के अंदर रिक्रूटमेंट निकली हुई है जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस रिक्रूटमेंट का प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे चैनल पर आप विजिट करें। यहाँ पर आपको सरकारी नौकरी से जुड़े हुए जो भी हम वीडियो अपलोड करते हैं लेटेस्ट होते हैं। यहाँ पर आपको रेलवे भर्ती से जुड़े हुए वीडियो मिल जाएंगे, बैंक से जुड़े हुए वीडियो मिल जाएंगे, इंडस्ट्री से जुड़े हुए वीडियो मिल जाएंगे। यहाँ हम आपको 10वीं 5वीं कक्षा के, ग्रेजुएट कक्षा के, इंजीनियरिंग लाइन के जो भी हम वीडियो होते हैं, जो भी रिक्रूटमेंट्स निकली होती है उसके हम आपको सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड कराने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, लेटेस्ट सबसे पहले अपडेट पाने के लिए आप सभी से प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि वीडियो के नीचे इस सब्सक्राइब के बटन को, रेड बटन को आप ज़रूर क्लिक करें लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सबसे पहले, और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। दोस्तों तो चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं इस रिक्रूटमेंट के बारे में। दोस्तों Steel Authority of India Limited के अंदर रिक्रूटमेंट निकली हुई है जिसमें मैनेजमेंट ट्रेनी के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसमें पोस्ट है टोटल 382 पोस्ट हैं जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन है ये, आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर 3 आप देख सकते हैं डिसिप्लिन मिल जाएगी आपको, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में, मेटालर्जिकल में है आपके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है कॉरस्पॉन्डिंग गेट पेपर, तो आप गेट के थ्रू इसके लिए आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट है 125 पोस्ट है मैकेनिकल की, यहाँ पर 88 पोस्ट है, सेकंड नंबर की, तीसरे की यहाँ पर 88 पोस्ट। ठीक है दोस्तों, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे यहाँ पर आपको जो टोटल कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजर्वेशन के हिसाब से आपको यहाँ रिजर्वेशन मिल जाएगा, कितना रिजर्वेशन किस कैटेगरी का कितना रिजर्वेशन है यहाँ पर। अब बात करते हैं यहाँ पर अपर एज लिमिट की, तो यहाँ पर 28 साल मैक्सिमम एज मांगी गई है यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, तो मैक्सिमम अगर आप यहाँ देख सकते हैं, आप पूरी मैक्सिमम आप 1 फरवरी 2019 के बाद के अगर आपने जन्म लिया है तो आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। और मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं यहाँ पर एजुकेशन की, जो कि है degree in engineering with 65 marks. ठीक है, 65 मार्क्स होना चाहिए आपकी डिग्री में इंजीनियरिंग की। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपके 6 सब्जेक्ट दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं इन 6 में अगर आपके हैं सब्जेक्ट तो आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। बहुत ही शानदार वैकेंसी है दोस्तों, इसमें आपको मैं बताता हूँ सैलरी भी बहुत शानदार है। इसके लिए आपको बहुत बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप इसको मिस नहीं करें तो। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं और बात करते हैं डिटेल्स की। यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं SC ST का 5 साल का है, OBC का 3 साल की एज की छूट है, PWD की 10 साल की है जनरल की, और OBC की है 13 साल और SC ST की है 15 साल की है PWD में। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आप जम्मू कश्मीर के भी हैं यहाँ पर, और जो डिपार्टमेंट कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी अलग से यहाँ पर छूट दे रखी है। ठीक है दोस्तों, तो आगे चलते हैं। यहाँ पर और मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वेट कितना होना चाहिए, आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, तो ये आप थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा। इस नोटिफिकेशन को आप थोड़ा अच्छे से पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसको बिना अच्छे से पढ़े आप अप्लाई करेंगे तो आप थोड़ा सा परेशानी में आ सकते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ध्यान से आप पढ़ेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ठीक है दोस्तों, इसका नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे दे दूंगा, जहाँ से आप पूरी डिटेल्स देख लीजिएगा। इसकी सिलेक्शन प्रोसेस आप देख सकते हैं, यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस का यहाँ पर पूरा मेंशन किया गया है कि सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सिलेक्शन प्रोसेस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है कोई भी रिक्रूटमेंट्स हो। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी यहाँ पर जो है ग्रुप डिस्कशन रहेगा, इंटरव्यू रहेगा। और यहाँ पर जब आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो यहाँ पर जो अटेंडेंस होगी वो बायोमेट्रिक अटेंडेंस सिस्टम होगी। और उसके बाद में यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें ट्रेनिंग एंड प्रोबेशन। ट्रेनिंग और प्रोबेशन की बात करें तो यहाँ पर candidate selected as a management trainee will be placed on training for 1 year. 1 year की ट्रेनिंग होगी। The management training technical will be registered as a apprentice under the provisions of Apprentice Act. After successful completed of training the candidate shall be placed under the probation of 1 year. यानी कि ट्रेनिंग आपकी 1 साल की होगी, उसके बाद प्रोबेशन पीरियड आपका 1 साल का होगा, उसके बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा इस पोस्ट के लिए, जो कि होगी आपकी जूनियर मैनेजमेंट पोस्ट के लिए आपको यहाँ पर परमानेंट कर दिया जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं आपको ट्रेनिंग में आपको ऑफर दिया जा रहा है 20,600 रुपये पर मंथ दिया जाएगा आपको। ठीक है, और उसके बाद में आपको सक्सेसफुल होने के बाद में आपको ये पेमेंट होगी आपकी 50,000 से ऊपर आपकी तनख्वाह होगी महीने की। ठीक है दोस्तों, और आगे चलते हैं। यहाँ पर आप पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। यहाँ पर how to apply, आपको अप्लाई कैसे करना है, इस ऑफिशियल साइट पे जाकर के आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है और अप्लाई करना है। ठीक है दोस्तों, पूरा प्रोसेस यहाँ पर बता रखा है किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस आपको इस नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों पे शेयर करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ आप लाइक करें। लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आते हैं अगर आप लाइक करते हैं तो। और दोस्तों प्लीज़ आप सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को, वीडियो के नीचे इस रेड बटन पर क्लिक जरूर करें। Thank you दोस्तों, thank you so much.